हाय एवरीवन, अब बात करने वाले हैं Tailwind CSS में Positions के बारे में। और सबसे पहले मैं आपको ये बताऊंगा Positions होती क्या हैं css में एंड Tailwind CSS में। क्यों? Because ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन है। हो सकता है आपको पहले से पता हो, बट इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चन है, इसलिए मैं यहाँ पे इसको कवर करना चाहता हूँ। उसके बाद बात करेंगे Positions को अप्लाई कैसे कर सकते हैं, Positions के साथ हम लोग टॉप, राइट, लेफ्ट, बॉटम ये प्रॉपर्टीज कैसे यूज कर सकते हैं, पोजीशन के साथ हम लोग इंसेट कैसे अप्लाई कर सकते हैं, फिक्स पोजीशन को कैसे यूज कर सकते हैं Tailwind CSS में। और तीन इंटरव्यू क्वेश्चन भी हमारे पास यहाँ पे, which is use of inset, इसका आंसर मैं आपको दूंगा। Then Positions क्या होती हैं css में, इसका आंसर भी मैं आपको दूंगा। बॉक्स मॉडल इन css ये क्या होता है, इसका आंसर मैं आपको नहीं दूंगा, आप ये कमेंट सेक्शन में अटेम्प्ट करोगे, काफी इंपॉर्टेंट है ये भी। और फ्रेशर और एक्सपीरियंस दोनों टाइप के developer से ये चीज पूछी जाती है कि बॉक्स मॉडल क्या होता है css में। ऑलराइट, अब हम लोग पहले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि Positions होती क्या हैं css में। देखो, Positions CSS के अंदर प्रॉपर्टीज होती हैं जिनकी हेल्प से हम लोग डिसाइड करते हैं कि हमारे HTML element screen पे कहाँ डिस्प्ले होंगे। यहाँ पे टॉप में डिस्प्ले होंगे, बॉटम में डिस्प्ले होंगे, यहाँ पे राइट में, लेफ्ट में, सेंटर में, या फिर उनकी पोजीशन फिक्स रहने वाली है कि पूरी की पूरी चाहे स्क्रीन स्क्रॉल होती रहे बट वो यहाँ पे फिक्स होंगे। जैसे आप लोगों ने बहुत बार एक फिक्स हेडर वगैरह देखा होगा इस तरीके से। सो ये सारी की सारी चीज़ें हम लोग Positions के साथ यूज कर सकते हैं css और Tailwind CSS दोनों के अंदर। ठीक है, अब हम लोग क्या करते हैं, एक फाइल बनाते हैं और इस फाइल का नाम मैं यहाँ पे रखता हूँ Positions डॉट एच टी एम एल। और सिंपली हम लोग यहाँ पे एक एच टी एम एल का सिंपल सा पेज बनाते हैं। एक्स्ट्रा चीज़ें हम लोग यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। टाइटल मैं इसका यहाँ पे डालता हूँ Positions with Tailwind CSS, right. और यहाँ पे एक लिंक भी यूज़ कर लेंगे और जैसे ही हम लोग यहाँ पे लिंक यूज़ करेंगे तो उसमें हमें आउटपुट css का लिंक भी डालना पड़ेगा। एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जो बिल्ड वाली कमांड होती है वो यहाँ पे रन होती रहनी चाहिए। बहुत सारे वीडियोस में आपको बता चुका हूँ कि कैसे ये रन होती है। ठीक है, देन नेक्स्ट चीज़ क्या है, आ, हम लोग यहाँ पे एक डिव ले लेते हैं और डिव में अभी के लिए कुछ नहीं लेते हैं, बस एक डिव लेके छोड़ देते हैं। और इसका मैं यहाँ पे क्लास अप्लाई कर देता हूँ बीजी रेड 200 करके, हल्का सा बस ऑफ वाइट सा कलर दे देते हैं, ऑफ रेड सा। उसके बाद मैं इसका साइज भी देता हूँ। साइज आपको पता है कि लेफ्ट एंड राइट दोनों को एक साथ, हाइट एंड विथ दोनों को एक साथ कवर करता है। ठीक है, सो इसलिए जैसे मैं इनको यहाँ पे दूंगा और आप इसका आउटपुट स्क्रीन पे चेक करोगे, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ लाइव css के साथ में, आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके से हमें css की इसकी दिख गई। अगर आपको थोड़ा सा इसको बड़ा करना है तो बड़ा भी कर सकते हो। लेट से कि मैं यहाँ पे 96 ले लेता हूँ तो आपको यहाँ पे अब थोड़ी सी साइज बड़ी दिख रही होगी, वो ठीक रहेगा। ठीक है, देन मैं क्या चाहता हूँ कि इसको मैं यहाँ पे बिल्कुल बॉटम में दिखाना चाहता हूँ, तो वो कैसे कर सकता हूँ? ये डेफिनेटली पॉसिबल है एब्सोल्यूट पोजीशन के साथ। तो सबसे पहले मैं इसको करता हूँ पोजीशन, नहीं पोजीशन कुछ नहीं करना, एब्सोल्यूट ये लगाना है। अभी के लिए इसमें कोई इंपैक्ट नहीं आएगा, बट जैसे ही मैं इसको करूंगा बॉटम जीरो तो आप देखोगे ये बॉटम यहाँ पे आ गया। और अगर मैं आप इसको कर दूं राइट जीरो तो यहाँ पे राइट में चला गया। अगर मैं इसको राइट कर देता हूँ टेन तो यहाँ से थोड़ा सा स्पेस लेके इधर आ जाएगा, ठीक है। सो जीरो का मतलब है कि बिल्कुल राइट में हो जाए, ठीक है। थोड़ा सा इसको छोटा करना चाहते हो तो अब लेट से इसको थोड़ा छोटा कर भी सकते हो, फिफ्टी टू ले लेता हूँ इस तरीके से, ठीक है। अब मैं सेम चाहता हूँ कि एक ऐसा ही डिव टॉप राइट में भी आ जाए, तो यहाँ पे एक टॉप राइट में आ गया। इसको मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ग्रीन दे देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। यहाँ पे ग्रीन हो गया। एंड सेम इस तरीके से मैं चाहता हूँ कि एक आ, मैं बॉटम लेफ्ट में भी दे दूँ, बॉटम कर दिया एंड then इसको हम लोग क्या करते हैं लेफ्ट, और इसका हम लोग क्या देते हैं ब्लू देते हैं, हल्का सा लाइट ब्लू, ठीक है। एक ये यहाँ पे आ गया, तो एक कोना क्यों छोड़ा है हम लोगों ने, इसको भी दे देते हैं कोई ना कोई। देन अब हम लोग क्या करते हैं इसको बॉटम टॉप लेफ्ट में कर देते हैं और इसको क्या देंगे यहाँ पे येलो दे देते हैं, ठीक है। सो आप देखोगे चारों कोनों के ऊपर इस तरीके से हमारे पास आ, हम लोगों ने पोजीशंस की हेल्प से इनको यूज़ कर लिया। बट अब आप चाहते हो कि ये चारों तो ठीक है, बट हम इनको ना इस तरीके से यहाँ पे चाहते हो कि यहाँ पे हमारे पास एक डिव है, उनके अंदर ये चारों चारों कॉर्नर्स पे दिखें। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल लेके बताता हूँ, आपके पास एक डिव है एंड देन इसका यहाँ पे कलर है let's say B G red five hundred इस तरीके से, ठीक है। एंड इसका साइज है हमारे पास लेट्स से साइज है इसका 96 पिक्सल, ठीक है। आप यहाँ पे देख पा रहे हो इस तरीके से ये पोजीशन एब्सोल्यूट है, तो इसके ऊपर से इसको ओवरराइड कर दिया इसने येलो वाली को। तो एक बार के लिए चाहो तो इन सबको हटा दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप यहाँ पे रेड प्रॉपर्टी देख पा रहे हो। तो एक बॉक्स यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे, चारों बॉक्स इसके अंदर ही आने चाहिए। सो वो कैसे कर सकते हो, इनको कॉपी करके इसके अंदर रख लो, ठीक है, इस तरीके से। और ये काफ़ी बड़े हैं, अगर आप देखोगे अभी तो ये इस तरीके से दिख रहे हैं, काफ़ी बड़े हैं, तो इसके अंदर फिट नहीं हो पाएंगे, तो इनका साइज ना छोटा कर देता हूँ। लेट्स से कि मैं इसका साइज कर देता हूँ यहाँ पे ट्वेंटी, ट्वेंटी भी थोड़ा बड़ा रह जाएगा क्या, ट्वेल्व कर देता हूँ, ठीक है। तो हाँ ये थोड़ा छोटा हो गया ट्वेल्व, ठीक है। एंड देन इस तरीके से मैं इसको भी यहाँ पे ट्वेल्व कर दूंगा, इसको भी ट्वेल्व कर देता हूँ एंड इसको भी ट्वेल्व कर देता हूँ। तो अब ये क्या है कि थोड़े छोटे हो गए, चारों कॉर्नर में दिख तो रहे हैं बट छोटे हैं। बट अब इस डिव के अंदर आने चाहिए ना, तो आप ऊपर वाले डिव की पोजीशन है ना वो कर दो relative. सो सिंपली आपको क्या करनी है, एक relative डालनी है एंड देयर वी गो. अब ये इसके चारों कॉर्नर पे आ गए हैं। थोड़ा सा बड़ा करना है कर दो भाई, बीस कर दो, ये मुझे भी थोड़े से ज़्यादा छोटे लग रहे हैं यार, मज़ा नहीं आ रहा देखने में। सो, इनको थोड़ा ट्वेंटी कर देते हैं। तो आप देखोगे कि इस तरीके से इसने शेप एंड साइज ले लिया, ठीक है। ओके, ये चीज़ हम लोगों ने सीख ली कि किस तरीके से हम लोग एब्सोल्यूट पोजीशन यूज़ कर सकते हैं डिव के चारों कॉर्नर पे भी और पूरी स्क्रीन के चारों कॉर्नर के ऊपर भी। काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ थी। अब मैं चाहता हूँ कि एक और मेरे पास यहाँ पे डिव है और इसकी इसको मैं क्लास दे देता हूँ यहाँ पे B G ग्रीन और 500 दे देता हूँ मैं यहाँ पे, ठीक है। एंड देन इसका भी मैं साइज़ क्या करता हूँ, साइज़ दे देता हूँ 96, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे इसके नीचे आ गया, ठीक है, थोड़ा स्क्रॉल भी आ रहा है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं चाहता हूँ इसके साथ मैं इंसेट प्रॉपर्टी यूज करूँ। अब इंसेट का यूज क्या होता है, इंसेट क्या करता है, जो इसका पेरेंट एलिमेंट होता है ना, इसके बॉर्डर से दूर भगाता है जो इसका इनर एलिमेंट होता है। कैसे, मैं दिखाता हूँ। ये एक डिव है मेरे पास, इसका यहाँ पे कलर मैं दे देता हूँ बीजी ग्रीन और बिल्कुल डार्क वाला ग्रीन दे देते हैं इस तरीके से, ठीक है। एंड इसका साइज दे देता हूँ मैं यहाँ पे लेट से 56, 56 होता है क्या, 56 होता ही होगा, हाँ यहाँ पे ही आ गया। 56 थोड़ा बड़ा हो गया यार, मैं इसको 32 दे देता हूँ, ये थोड़ा ठीक लग रहा है, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि ये ना इसके बिल्कुल कॉर्नर पे ना चिपके, थोड़ा सा साइड में आए इससे। तो सिंपली मैं इसमें क्या कर सकता हूँ, इंसेट, देन इसमें हम लोग लगा सकते हैं लेट्स से इंसेट, इंसेट में इसमें क्या करता हूँ 10 कर देता हूँ। जैसे मैं इसमें इंसेट 10 करूँगा और इसको सेव करूँगा, ओके ये चेंज नहीं हुआ बिकॉज इसकी पोजीशन हमें यहाँ पे देनी है एब्सोल्यूट, बिकॉज तब जब तक एब्सोल्यूट नहीं आएगी चेंज कैसे होगा। सो, इसके पोजीशन हमने एब्सोल्यूट दी। अब ये चला गया बिल्कुल ऊपर, इधर से इसने ले तो लिया बट ये कहाँ चला गया, बिल्कुल ऊपर चला गया। अब हमें इसके अंदर लेके आना है, देन ऊपर वाली पोजीशन को क्या देंगे हम लोग, relative. अब आप देखोगे कि ये यहाँ पे थोड़ा सा इधर और इधर से लेफ्ट हैंड टॉप से इस तरीके से पोजीशन ले लिया इसने। अगर मैं यहाँ पे 20 कर दूंगा तो आप थोड़ा सा देखोगे और स्पेस ले लिया। अगर मैं इसको यहाँ पे लेट से 32 कर देता हूँ तो थोड़ा सा और स्पेस लेगा, ऑलमोस्ट सेंटर के अंदर आ चुका है ये, ठीक है। सो इस तरीके से अगर आप चाहो तो किसी को सेंटर के अंदर भी ले सकते हो या फिर इनसेट के हिसाब से लेफ्ट राइट लेफ्ट और इनकी तरफ से आप इसको स्पेस वगैरह थोड़ा दे सकते हो, ठीक है। अब हमारे पास एक और डिव लेते हैं हम लोग, फिक्स पोजीशन को भी देख लेते हैं, ठीक है। आम, इन दोनों के बीच में देखो अब ये स्क्रॉल तो हो रहे हैं प्रॉपरली, ठीक है, थोड़े से स्क्रॉल हो रहे हैं, ज़्यादा नहीं हो रहे। सो, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक डिव लेता हूँ एंड इसका मैं एक क्लास दे देता हूँ इसको, let's say B G blue 500, then इसका साइज दे देते हैं हम लोग इसको, लेट्स से साइज दे दिया मैंने इसको सिक्सटी है कुछ, सिक्सटी साइज दे दिया, तो यहाँ पे साइज आ गया बीच में इस तरीके से, या फिर 96 दे देते हैं यार, ये सबका सेम साइज हो जाएगा, ठीक है। अब देखो इसका सबका सेम साइज है, ये सेंटर में आ गया, और इसके अंदर एक है एच वन टैग, और एच वन टैग पे लिखा हुआ है कोड Step By Step इस तरीके से, ठीक है। अब मैं चाहता हूं कि ये जो हमारे पास एच वन टैग है ना, ये फिक्स रहे, ना ऊपर जाए ना ही नीचे जाए। तो सबसे पहले मैं क्या करूंगा, इसकी भी एक बीजी कलर दे देता हूँ, क्लास लेंगे इसको। अब कलर देने का पॉइंट बस इतना सा है कि आप इनको आराम से आइडेंटिफाई कर पाओ कि इनकी पोजीशन कहाँ तक आ रही है, ठीक है। बीजी ब्लू और डार्क ब्लू कर देते हैं बिल्कुल, ठीक है। सो अब आप देखोगे इसकी पोजीशन यहाँ तक आ रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देन अब हम लोग क्या कर सकते हैं, इसका जो टेक्स्ट है ना टेक्स्ट वाइट कर दें, थोड़ा सा अलग दिख जाएगा, मैं यहाँ पे बेटर दिख गया, ठीक है। ओके, सो अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, सिंपली आपको यहाँ पे लगाना है फिक्स्ड एंड अब आप देखोगे सब कुछ स्क्रॉल हो रहा है बट ये स्क्रॉल नहीं हो रहा, तो इसकी पोजीशन क्या हो गई, फिक्स हो गई, ठीक है। अब इसके नीचे क्यों आ रहा है ये मैं आपको चलो बता ही देता हूँ इसी पार्ट के अंदर जेड इंडेक्स के लिए क्या पार्ट बनाएंगे। आपने जेड इंडेक्स का नाम सुना होगा, इसका थोड़ा जेड इंडेक्स ज़्यादा बन रहा होगा, तो आप सिंपली यहाँ पे करो जेड टेन ट्वेंटी जितना मर्जी कर लो, अब थोड़ा सा इसके ऊपर आ रहा है बिकॉज इसका जो पोजीशन है जेड इंडेक्स है वो इसका थोड़ा सा हायर हो गया बाकी सबसे, राइट। सो इस तरीके से हम लोग पोजीशन यूज़ कर सकते हैं। अब इंसेट का यूज़ बता दिया, पोजीशन का यूज़ बता दिया, अब आप मुझे बताओगे बॉक्स मॉडल क्या होता है CSS में। Thank you so much and please video को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना। ये आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है बट इससे मुझे बहुत वैल्यू मिलती है। एंड ये मेरा गूगल पे एंड पेटीएम का डोनेशन नंबर, अगर आप डोनेशन करना चाहते हो तो। Thanks guys, thank you so much.